नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैंने अभी अभी नेटफ्लिक्स पर टाइम कट नाम की एक नई हॉरर मूवी को hindi में देखकर कंप्लीट किया है, डेढ़ घंटे। मूवी की total length and film Hindi, English, Tamil, Telugu में भी अवेलेबल है। एंड मैं आता हूँ सीधा सीधा प्लॉट पर, वही बताऊंगा जो यहाँ पर लिखा हुआ है। 2024 में एक टीनेजर गलती से टाइम ट्रेवल करके 2003 में पहुंच जाती है, जहां कुछ दिनों में एक नकाबपोश कातिल उसकी बड़ी बहन की हत्या कर देगा। क्या वह भविष्य को बिना बिगाड़े अतीत को बदल पाएगी? चीज़ें यूं होती हैं इस मूवी में। एंड टू बी ऑनेस्ट, एक मूवी आई थी प्राइम वीडियो पर जिसका नाम I guess totally killer था, जहां पर भी चीज़ें अगेन कुछ सिमिलर ही थी, जहां पर एक लड़की वक्त में पीछे पहुंच जाती है एक स्वीट सिक्सटीन किलर को उसकी पहली हत्या करने से रोकने के लिए। ऐसा ही कुछ सिमिलर सा वहां पर भी था। लेकिन ये मूवी भाई मैं कह सकता हूँ कि मूवी इंगेजिंग है, इंटरेस्टिंग है, राइटिंग और पेसिंग के लिहाज से अच्छी है। हालांकि फिल्म में कोई इंटेंसिटी नहीं है, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा हो रहा हो। हाँ, वक्त में पीछे जाने के बाद जब वो किलर पहली हत्या करता है तो वो कुछ थोड़ा सा थ्रिलिंग मुझे लगा है। एंड यहाँ पर एक ट्विस्ट भी निकल के आता है जहाँ पर हमको पता चलता है कि अगर वो जिसको बचाने के लिए वो वक्त में पीछे गई है, अगर वो जिंदा रह गई तो इसका अस्तित्व खत्म हो सकता है, इसका अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। जो क्या है, कैसे है, क्यों है, वो आप लोग देख ही लेना। एंड पता नहीं क्यों मुझे एक किरदार पर डाउट हुआ था कि ये हो सकता है, लेकिन फिर मुझे पता चला कि आ, मैंने सोचा कि इस बंदे को उसके लिए फीलिंग्स हैं तो ये क्यों ही किसी को मारेगा। फिर मैंने वो चीज़ इग्नोर की, लेकिन आगे चल के पता चला कि वो वही था, लेकिन एक ट्विस्ट के साथ था, वही था लेकिन लेकिन एक ट्विस्ट के साथ था। तो भैया ऑल इन ऑल मैं ये कह सकता हूँ कि एक मूवी डिसेंट सी है, लेकिन इंटरेस्टिंग है, इंगेजिंग है, बोर तो नहीं करेगी, लेकिन कुछ भी बहुत अच्छा भी ऑफर नहीं करेगी। एंड जो राइटिंग पेसिंग है वो भी अच्छी है। मूवी की जो एक घंटा पच्चीस मिनट की जो लेंथ है वो ईजिली निकल जाती है, कुछ भी ज़्यादा तंग नहीं करेगी, परेशान नहीं करेगी। एंड कहीं ना कहीं मुझे इसने पूरी तरीके से अपने साथ एंगेज करके बांध कर, और मैं कह सकता हूँ कि थोड़ा बहुत हुक एंड वो करके भी रखा था और ज़्यादा परेशानी नहीं हुई है इस मूवी को देखने में। लेकिन कुछ भी नया नहीं था। जैसा कि मैंने कहा है, अगर टोटली किलर नाम की वो मूवी मैंने ना देखी होती तो शायद ये कुछ नया हो सकता था। हालांकि टाइम ट्रेवल को लेकर जो है टर्मिनेटर में भी ऐसी कुछ चीज़ें देखी हैं जिसको एक किरदार को बचाने के लिए वो एक रोबोट वक्त में पीछे जाता है, क्या क्या होता है, तो कुछ बहुत नया नहीं है। लेकिन फिर भी डिसेंट सी एक वन टाइम वॉच मूवी है जिसमें कुछ भी खास एक्साइटमेंट, इंटेंसिटी, हॉरर, थ्रिल, कोई बहुत बड़ा सस्पेंस हो, वो चीज़ें नहीं है। I go with just two and half star out of five इस मूवी के लिए। चाहे तो देख सकते हैं, बाकी न्यूडिटी गालियाँ वालियाँ नहीं है। लेस्बियन है दो लड़कियां जो किसिंग करते हुए दिखाई पड़ती हैं। सो दस में से अगर आप लोग पूछे मैं जाऊंगा फाइव स्टार्स के साथ इस मूवी के लिए। आप लोगों ने मूवी देखी है, अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी यार लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.